मूवी की शुरुआत होती है वॉच टावर से, जहां justice League प्लानिंग कर रहे होते हैं Darkseid को हराने की, क्योंकि वह पहले ही पृथ्वी पर दो बार हमला कर चुका था। हम यहाँ देखते हैं कि जॉन कॉन्स्टेंटीन और उसकी वाइफ जटाना, वो दोनों भी Justice League ज्वाइन कर लेते हैं। यहाँ Superman कहता है कि हम डायरेक्ट अपोकलिप्स प्लेनेट पे जाकर Darkseid से लड़ेंगे, लेकिन इस प्लानिंग के दौरान हम देखते हैं कि Darkseid सैबोर की आंख से सब कुछ देख रहा होता है, इसीलिए वो Justice League का पूरा प्लान समझ जाता है और पहले से ही प्रिपेयर हो जाता है। इसके बाद Superman टीन टाइटन्स को अर्थ पे ही रुकने के लिए कहता है ताकि वो अर्थ पे आने वाले खतरों का सामना कर सके और Justice League apokolips प्लेनेट की ओर निकल जाते हैं। लेकिन वो लोग जैसे ही वहाँ पहुँचते हैं तो सब कुछ उल्टा पड़ जाता है। वहाँ बहुत सारे पैराडूम्स आकर उन पर हमला कर देते हैं। दरअसल Darkseid ने पैराडीमंस और डूम स्टिक का डीएनए यूज करके पैराडूम्स बनाया था, जो बहुत ही पावरफुल थे। इस लड़ाई में Justice League पूरी तरह से खत्म हो जाते हैं, यानी कि कुछ हीरोज मारे जाते हैं और जितने भी हीरोज जिंदा बचते हैं उनको Darkseid बहुत बुरी सजा देता है, जैसे कि वो Batman को अपने कंट्रोल में करके उसको अपना एडवाइजर बना लेता है, फ्लैश को एक मशीन में कनेक्ट कर देता है जिससे कि वो हमेशा के लिए उसके ऊपर दौड़कर एपोकलिप्स को पावर देने लग जाता है। वहीं सैबोर को भी वो डिसमेंटल कर देता है। अब हमें दो साल बाद दिखाया जाता है, जहां हम देखते हैं कि Darkseid ने अर्थ पे पूरी तरह से कब्जा कर लिया होता है और वहां हर तरफ पैराडीमंस और पैराडूम्स घूम रहे होते हैं। वहीं एक बार में हम कॉन्स्टेंटीन को देखते हैं जो उस अटैक से किसी तरह बच निकला था। उसके साथ उसका एक और दोस्त एट्रिगन होता है। तभी वहाँ Superman और रेवन आते हैं। Superman कहता है कि उस लड़ाई के बाद Darkseid ने मेरी बॉडी में क्रिप्टोनेट इंजेक्ट करके मुझे छोड़ दिया, जिसके कारण मैं पावरलेस हो चुका हूँ। ये लोग बात कर ही रहे होते हैं तभी वहाँ कुछ पैराडीमंस आकर उन पर अटैक कर देते हैं, लेकिन वो लोग किसी तरह सभी पैराडीमंस को मार गिराते हैं। जिसके बाद हम देखते हैं कि रेवन को उसके सर में बार बार दर्द हो रहा था, क्योंकि उसके फोरहेड में जो क्रिस्टल था उसके अंदर उसके डैड यानी कि ड्रैगन कैद था, जो काफी टाइम से आजाद होना चाह रहा था। फिर Superman कहता है कि हम दोबारा Darkseid से लड़ेंगे, जिसके बाद ये लोग Batman का बेटा डेमन के पास पहुंचते हैं, जहां डेमन उन्हें बताता है कि उस लड़ाई में मैंने भी अपने बहुत सारे दोस्तों को खो दिया। फिर ये लोग लुइस लेन के पास जाते हैं, जिसने सुसाइड स्क्वाड की टीम को ज्वाइन कर लिया था। अब ये लोग एक जगह जमा होकर प्लानिंग करते हैं। दरअसल Darkseid के तीन मशीन अर्थ पर होते हैं, जो अर्थ क्रस्ट से मैग्मा निकालकर एपोकलिप्स पर ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं। इसीलिए ये लोग दो मशीन को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिसको चेक करने के लिए एपोकलिप्स से सारे पैराडूम्स अर्थ पे आ जाते हैं। इसी बीच ये लोग लेक्स कॉर्प में पहुंचते हैं, जहां इन्हें लेक्स लूथर मिलता है। दरअसल लेक्स लूथर मजबूरी में आकर Darkseid के लिए काम कर रहा था, लेकिन वो अंडरकवर के तौर पे लुइस लेन के लिए भी काम कर रहा था, यानी वो एपोकलिप्स की सारी इन्फॉर्मेशन लुइस लेन को दे रहा था। इस टाइम पे Darkseid प्लेनेट वा को कॉन्क्वर करने गया था, जिसका फायदा उठाकर ये लोग दो टीम में बढ़ जाते हैं। फिर लेक्स एक बूम ट्यूब खोलता है, जिससे एक टीम एपोकलिप्स में चली जाती है और लेक्स के साथ जितने भी लोग थे वो पैराडोम्स को खत्म करने के लिए वहीं रुक जाते हैं।
दूसरी ओर Batman को यह पता चल चुका था कि लेक्स ने उसके साथ धोखा किया है, इसीलिए वो तुरंत Darkseid को इन्फॉर्म कर देता है, जिससे Darkseid भी प्लानेट वा को जीत कर वापस आने लगता है। वहीं Superman और बाकी सब जैसे ही अपोकलिप्स में पहुँचते हैं तो उनके सामने Justice League के बाकी मेंबर्स आ जाते हैं, जिसको Darkseid ने अपने कब्जे में करके उनको आधा इंसान और आधा रोबोट बना दिया होता है, जिसके बाद वो लोग उन पर अटैक करने लग जाते हैं। अब यहाँ पे एक लंबी फाइट चलती है, जिसमें एट्रिगन मारा जाता है। फिर कॉन्स्टेंटीन अपनी मैजिक से wonder Woman को उनके कब्जे से छुड़ा लेता है, यानी कि वो होश में आ जाती है। फिर वो कहती है कि तुम लोग आगे बढ़ो, इन लोग को मैं देखती हूँ, और वो बाकी सबसे फाइट करने लग जाती है। अब Superman की टीम फ्लैश के पास जाती है और मशीन को डिस्ट्रॉय करके उसे फ्री कर देते हैं। इसके बाद वो साइबोर्ग के पास जाते हैं, जो पूरी तरह से डिसमेंटल हो चुका था और Darkseid के कंट्रोल में था। लेकिन कॉन्स्टेंटीन उस पर एक ऐसा स्पेल यूज करता है जिससे साइबोर्ग के साथ साथ जितने भी superheroes wonder Woman के साथ लड़ रहे थे सभी ठीक हो जाते हैं। लेकिन साइबोर्ग डिसमेंटल होने की वजह से वहां से हिल नहीं सकता था। तभी वहां पर Darkseid और Batman पहुंच जाते हैं, जिसके बाद Batman और डेमन के बीच फाइट होती है और Batman उसे जैसे ही मारने वाला होता है तभी उसे अपने बचपन की याद आ जाती है, जिस दिन उसके पेरेंट्स की मौत हुई थी। इसके बाद वो अपने दिमाग पर जोर डालकर Darkseid के कब्जे से बाहर आ जाता है, लेकिन फिर Darkseid अपना ओमेगा बीम छोड़ देता है, जिसे डेमन उसके सामने आ जाता है और उसकी जान चली जाती है, जिसे देखकर रेवन को बहुत गुस्सा आता है और वो अपने डैड के सोल को आजाद कर देती है। लेकिन बाहर आते ही ड्रैगन Superman की बॉडी में घुसकर उसे अपने कंट्रोल में कर लेता है, जिसके बाद वो कॉन्स्टेंटीन को मार डालता है और फिर Darkseid से फाइट करने लग जाता है। दूसरी ओर पैराडोम्स ने लेक्स की टीम को घेर लिया था, जिसमें लेक्स भी मारा जा चुका था। अब लुइस Superman को होश में लाने के लिए एक गुड बाय का मैसेज भेजती है। फिर वो पूरे बिल्डिंग यानी कि लेस कॉर्प को ब्लास्ट करके अपने आप को सेक्रीफाइस कर देती है, जिसमें बहुत सारे पैराडोम्स भी खत्म हो जाते हैं। ये देखकर Superman को बहुत गुस्सा आता है, जिससे वो अपने आप पर जोर डालकर ड्रैगन से फ्री हो जाता है, जिसके बाद वो Darkseid को मार मारकर उसकी हालत बहुत बुरी कर देता है, लेकिन इसके बावजूद भी Darkseid को कुछ भी नहीं होता है। वहीं हम कॉन्स्टेंटीन को देखते हैं, जो मरने के बाद आफ्टर लाइफ में होता है, जहां वो जटाना से मिलता है। दरअसल ये स्टार्टिंग से Batman का ही प्लान होता है। उसे पता था कि अगर हम Darkseid को हराने में फेल हो गए तो कॉन्स्टेंटीन ही हम सबको बचा सकता है। जिसके बाद जटाना उसे अपने मैजिक से वापस जिंदा कर देती है और रेवन भी अपने पावर से डेमन को वापस जिंदा कर देती है। इधर Superman अभी तक Darkseid से लड़ रहा होता है, लेकिन सभी को मालूम था कि Darkseid इतनी आसानी से नहीं मरने वाला है। जिसके बाद कॉन्स्टेंटीन को एक आइडिया आता है। वो रेवन के साथ मिलकर और अपनी अपनी मैजिक का यूज करके ड्रैगन के असली बॉडी को आजाद कर देता है, जिससे ड्रैगन फिर से Darkseid से फाइट करने लग जाता है। इसी बीच साइबोर्ग को एक आइडिया आता है। वो बहुत सारे बूम ट्यूब्स को खोल देता है, जिससे अर्थ के सारे पैराडूम्स और पैराडीमन वापस एपोकलिप्स में आ जाते हैं। फिर वो एक और बूम ट्यूब खोलता है, जिससे सारे हीरोज वापस अर्थ में चले जाते हैं, लेकिन साइबोर्ग वहीं रुक जाता है और एक और ब्लैक होल क्रिएट कर देता है, जिसमें Darkseid ड्रैगन और उसके साथ पूरा एपोकलिप्स प्लेनेट ही उसमें चला जाता है और इस तरह साइबोर अपनी जान देकर सबको बचा लेता है। वहीं हम फिर से Justice League को देखते हैं, जो वापस अर्थ में पहुँच चुके थे, जहाँ Batman सबको बताता है कि Darkseid की मशीनों की वजह से पृथ्वी का तीस परसेंट मैग्मा जा चुका है। इसका सीधा सीधा मतलब यही था कि अर्थ अब अपने आप डिस्ट्रॉय हो जाएगी, जिसके बाद कॉन्स्टेंटीन फ्लैश को समझाता है कि तुम्हें पास्ट में ट्रैवल करके सब कुछ ठीक करना होगा और उसके साथ एक नई टाइमलाइन क्रिएट करनी होगी, जिससे सब कुछ पहले जैसा हो जाएगा। और फ्लैश ऐसा ही करता है, वो एक नई टाइमलाइन को क्रिएट करने के लिए बहुत तेज भागता है और सभी हीरोज उसको खड़े होकर देख रहे होते हैं। और इसी के साथ ये मूवी यहीं खत्म हो जाती है। ये वीडियो अच्छी लगी तो do like and share the video and subscribe my channel and press that bell icon.